हेलो दोस्तो इस वीडियो में हम बैंक का बड़ोधा के एडवांटेजस सेविंस अकाउंट्स को कमपेर करेंगे केंडरा बैंक के सेविंस अकाउंट्स के साथ में दोस्तो इसके अलामा हम दोनों ही सेविंस अकाउंट्स को आपस में कमपेर करके ये देखेंगे कि आप लोग के लिए कौन सा savings accounts ओपन करवाना चाहिए 2023 में इसके अलामा इन दोनों ही बैंकों में से कौन से बैंक में आप लोग का पैसा ज्यादा सुरुचित रहता है तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा क्योंकि ये पूरा वीडियो मैंने बहुत ही study करके बनाया है तो चलिए इसी के साथ में वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इन दोनों ही बैंकों में से आप लोग का पैसा जो है वो किस बैंक में ज्यादा सुरुचित रहता है तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ कि ये दोनों ही बैंक DICGC से इन से और होते हैं DICGC जो की RBI की एक subsidy body है जिसके अंतरगत हर बैंक के हर customer को 5 लाख रुपे तक का insurance बिलकुल free में provide किया जाता है दोस्तों ये दोनों ही बैंक कभी भी अपने life में डूप जाते हैं तो ऐसे cases में आप लोग का 5 लाख रुपे तक का amount मिल जाएगा अब दोस्तों चलते हैं इन दोनों ही बैंकों के rate of interest के उपर तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ कि अगर आप बैंक का बढ़ोदा में अपना एक savings accounts open करवाते हैं तब यहाँ पर आप लोग को 2.75% पर इनम का rate of interest बैंक का बढ़ोदा आफर करता है वही पर अगर हम Canera Bank की बात करें तो यहाँ पर आप लोग को 2.90% का rate of interest Canera Bank आफर करता है दोस्तों यहाँ पर Canera Bank interest rate के मामले में ज्यादा है इसके अलामा दोस्तों अगर आप 1 year का EFD open करवाते हैं तब ऐसे cases में दोस्तों बैंक का बढ़ोदा 6.75% पर इनम का rate of interest आफर करता है और अगर आप senior citizen के category में आते हैं तब यहाँ पर आप लोगो 7.25% पर इनम का rate of interest आफर किया जाता है वहीं पर अगर हम Canera Bank की बात करें तो यहाँ पर भी आप लोगो 6.75% पर इनम का rate of interest प्रोवाइट किया जाता है और अगर आप senior citizen के category में आते हैं तब यहाँ पर आप लोगो 7.25% पर इनम का rate of interest प्रोवाइट किया जाता है यहाँ पर दोस्तों EFD में ये दोनों ही बैंक सेम है इसकी अलामा दोस्तों अगर हम Eurage Monthly Balance की बात करें तो यहाँ पर अगर आप इन दोनों ही बैंकों में अपना एक savings accounts ओपन करवाते हैं तो यहाँ पर आप लोगो रूरल में 500 रुपए मेंटेन करना होता है सेमी अर्बन में 1000 रुपीज मेंटेन करना होता है वहीं पर अगर हम मैट्रो सिटीज और अर्बन की बात करें तो यहाँ पर आप लोगो 2000 रुपीज मेंटेन करना होता है दोस्तों Eurage Monthly Balance के मामले में भी यह दोनों ही बैंक सेम है अब चलते हैं दोस्तों चेक्बुक की तरफ दोस्तों तो यहाँ पर मैं आप लोगो को बता दूँ कि अगर आप बैंक का बढ़ोदा में अपना एक savings accounts ओपन करवाते हैं तो यहाँ पर आप लोगो पर financial year 30 पेज का चेक्बुक बिलकुल फ्री में प्रोवाइड किया जाता है जबकि केंडरा बैंक में आप लोगो 25 पेज का चेक्बुक पर financial year बिलकुल फ्री में प्रोवाइड किया जाता है यहाँ पर दोस्तों चेक्बुक के मामले में केंडरा बैंक थोड़ा कम है बैंक का बढ़ोदा से अब इसके अलामा दोस्तों अगर आप एक्स्ट्रा चेक्बुक लेना चाते हो तो ऐसे केसे में आप लोगो पर लिफ यानि की पर पेज चार रुपए देना होगा वो चाहे तो बैंक आप बढ़ोदा हो चाहे तो केंडरा बैंक है दोनों में भी आप लोगो फोर रुपीज पर लिफ यानि की पर पेज का चार्जेस देना होगा अगर आप एक्स्ट्रा चेक्बुक लेना चाते हो तो अब दोस्तों अगर हम डिसकस करें इनके SMS चार्जेस की तो यहाँ पर मैं आप लोगो को बता दूँ कि अगर आप बैंक का बढ़ोदा में अपना सेविंस अकाउंट्स ओपन करवाते हैं तो यहाँ पर आप लोगो पर मन्त 15 रुपए पलस GST चार्जेस देना होता है जबकि केंडा बैंक में आप लोगो पर SMS 22 पैसे चार्जेस देना होता है और यह करीब करीब चार्जेस 15 रुपए के आस पास में जाता है तो यहाँ पर यह दोनों ही बैंक सेम है SMS Charges के मामले में अब इसकी अलामा दोस्तों अगर हम ATM Card Charges की बात करें तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता दू कि बैंक का बड़ोदा में आप लोग को रुपए क्लासिक डेबिट कार्ड प्रोवाइड किया जाता है और वहीं पर केंड़ा बैंक में भी आप लोग को क्लासिक डेबिट कार्ड प्रोवाइड किया जाता है और अगर हम इन दोनों ही ATM के Assurance Charges को डिसकसरें तो यहाँ पर यह दोनों ही बैंकों में आप लोग को Assurance Charges एक भी रुपीज नहीं देना होता है जबकि अगर हम Annual Maintenance Charges को डिसकसरें तो यहाँ पर आप लोग को 200 रुपीज प्लस GST Charges देना होता है यह दोनों बैंकों में आप लोग को 200 रुपीज प्लस GST Charges देना होता है दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बैंक का बढ़ोदा में पहले क्या था पहले आप लोग को 100 रुपीज प्लस GST Charges देना होता था लेकिन मैंने पिछली वीडियो में आप लोग को मैंने बताया कि बैंक का बढ़ोदा ने अपना ATM कार्ड पर Charges बढ़ा दिया है तो यहाँ पर आप लोग को 200 रुपीज प्लस GST Charges देना होगा इसके अलामा दोस्तों अगर हम ATM कार्ड लिमिट को डिस्कस करें तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप बैंक का बढ़ोदा का ATM कार्ड लेते हैं तो यहाँ पर आप 25,000 रुपए पर डे निकाल सकते हैं और 50,000 रुपए तक आप online transaction यानि की POS transaction कर सकते हैं जबकि अगर हम केंडरा बैंक की बात करें तो यहाँ पर आप 75,000 रुपीज पर डे निकाल सकते हैं और 2,000 रुपीज तक आप online transaction यानि की POS transaction कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों केंडरा बैंक काफी ज़ादा आप लोग को लिमिट प्रोवाइड कर रहा है तो यहाँ पर केंडरा बैंक बेश्ट हो जाता है बैंक का बढ़ोधा के मुकाबले इसके अलामा दोस्तों अगर आप ATM से पैसे निकालते हैं और आपके अकाउंट्स में इंसुपीसेंट बैलेंस होता है तो ऐसे केसे में आप लोग को पर ट्रांजेक्शन 20 रुपीस चार्जेस देना होता है इसके अलामा दोस्तों अगर हम काउंट ओफ ट्रांजेक्शन की बात करें तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ कि यह दोनों ही बैंकों में आप पाच बार पैसे निकाल सकते हैं इनके ओन एटियम से और तीन बार पैसे निकाल सकते हैं आप मेट्रो सिटी से दोस्तों और अगर आप इस लाइन को क्रास करते हैं यानि कि जो मैंने लिमिट बताया इसको अगर आप क्रास करते हैं तो अगर आपके पास में बैंक का बड़ोधा का ATM कार्ड होता है तो ऐसे किसिस में आप लोग को financial में 20 रुपीज चार्ज़स देना होगा और non-financial में 10 रुपीज चार्ज़स देना होगा जबकि अगर हम केंडरा बैंक की बात करें तो यहाँ पर आप लोग को financial में 21 रुपीज पलस GST चार्ज़स देना होगा और 10 रुपीज आप लोग को non-financial में चार्ज़स देना होगा तो दोस्तो आप लोग के मन में ये दोनों ही बैंकों के savings accounts को लेकर के जो भी doubts और confusion था वो मैं आसा करता हूँ कि इस वीडियो में clear हो गया होगा आप जिसमें चाहें उसमें आप accounts अपना open करवा सकते हैं तो दोस्तो इसी के साथ में वीडियो समाप करते हैं वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को एक like करिए और अपने channel finance banking को subscribe करिए मन में कुछ doubt हो confusion हो तो please comment करिए इसके अलामा अगर आपके मन में किसी भी bank के savings accounts को लेकर के doubts और confusion रहता है तो please comment करें ताकि मैं उस savings accounts के बारे में वीडियो नया आप लोग के लिए बना करके दे सकूँ तो चलिए इसी के साथ में मिलते हैं next वीडियो में